नमस्कार सर मेरा नाम राजू है काफी सारे लोग का कोस्टन होता है कि मुचल फंड में टैक्स कितना आता है इसके लिए हम देखते हैं कि मान लीजी कि आपने आज 10 लाग रुपय और जब आज आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इसके एक उनिट का प्राइस एक सिक्के का प् हो गया और उस समय जब आप प्राइस देखते हैं तो इसका प्राइस हो गया एक हजार रुपया जो चीज आपने सो रुपया का खरीदा था उस समय बाद में फ्यूचर में हजार रुपया हो गया तो अब जब एक कोड़ वो गया इसमें से आप 20 लाग रुपया रिडीम क तो आपको 20 लग का यूड़ बेचना पढ़ेगा कितना यूड़ बेचना पढ़ेगा तो अभी प्राइस चल रहा है 5000 रुपया और 2000 यूड़ बेच दें 2000 सिका बेच दें तो हमारे पास 20 लाग रुपया आ जाएगा तो चलो 20 लाग रुपया आग ये बेचने के बास पर दोनों को मल्टीपलाए करें तो दो लाख रुपये में वो उस्का खरीदा था 2,000 और बाद में इस 2,000 यूनिट को बेचा तो 20,000 रुपय हमें मिल गया पर खरीदे कितने में थे 2,000,00 में तो पहले तो जो 20,000 रुपय रिडीम किये उस में से 2,000,00 रुपय अपना मुल्धन है जिनका इंकम नहीं है जिनका इंकम झादा थीज परशन यहांन है सब को यह पैसा 10 पर इतल यह होता है यह तैक्स आपको देना ही देना है आप 20 ला के जगधा परेटीम करने करें हैं पोरा का पूरा हूद होता है कि जब ले cannabis से कीुट terrifying है और खरीदे कितने में थे दोनों को मैनस करेंगे एक लाग रुपय मैनस करेंगे जो बचेगा उस पे से 10% टेक्स देना है पर इस टेक्स से किसी को दुखी नहीं होना चाहिए मैं आगे समझाता हूं माल लेते हैं कि मार्केट में टोर्टल 200 लाग क्लोड है और 200 लाग क्लो करता है 10% जैसे कि मैंने उपर केलकुलेशन बताया हम अभी बात करते हैं लॉंग टर्म केपिटल गेंटेक्स का एक साल के पहले 15% देना है इसमें कुछ केलकुलेशन करने का जरूरत नहीं है जितना गेन हुआ उस पर 15% टेक्स देना है एक साल के बाद यह जो नोटेंग क कर रहा हूँ यह लॉंग टर्म केपिटल गेंटेक्स के लिए अब मेरा यह कहना है कि माल लेचेंग की 200 लाग क्लोर में 20% ऐसा पैसा है जो हमेशा एक साल के बाद खरीद विकरी गेन करते रहते हैं तो 200 लाग क्लोर का 20% कितना होता है आप कहेंगे राजुभिया यह तो ब घोड़ा लिखा होता 200 घोड़ा का 20% कितना होता है तो 40 घोड़ा यहां पे लाग क्लोर सटा हUC तो दोसो के फिगर को देखा, 20% निकाला, एसा पैसा है, जो एक साल के बाद लोगो खरीद विक्रि करते रहते हैं, गेन करते हैं, ऐसा हम मानते हैं, तो 40 लाग करोड का अब 10% टेक्स लगेगा, तो 40 लाग करोड का 10% केतना होता है? चार लाग क्रोड ता है ये चार लाग क्रोड भारत सरकार के तिजोरी में गिया वहीं से हमें सेलरी मिलता है हमारा रोड बन रहा है मेट्रो चल रहा है जितने डॉक्टर पुलीस सब का खर्च यहीं से मेक अप होता है तो टेक्स के बारे में इतना नहीं सोचना चाहिए मैं मनाता हूं कि मैं 2000000 देता हूं तो 205000000 कभी एक खरोट टेक्स दूं जितना भी टेक्स दूंगा हमारा इंकम उतना ही बढ़ता रहेगा टेक्स तो आपको 10 पर्षंट ही देना है ना बंग पमके Sån के पर मोंके सोचेंगे कास मैं 50 लाग टेक्स दे पाऊं अगर ऐसा होगा तो आप अमीर नहीं बहुत ज़्यादा अमीर होएंगे इसी तरह आपको और कुछ कैलकुलेशन जानना है तो आप मेरे नमबर पे मुझे वाटसप कर सकते हैं आप अपने आफिस में सिर्स पे बैथ हैं हेट हैं तो आप हमसे फैनेसियल प्लाणिंग का कुलास गूगल मीट पे कर सकते हैं हमारे financial planning का जो class होता है 30 मिनट से लेके एक गंटा हम financial education के लिए कोई चार्ज नहीं करते हैं आपको online mutual fund में invest करना है तो link में जाके आप mutual fund का account open कर सकते हैं और आप हमसे directly जोड़ सकते हैं वीडियो अच्छा लगे तो like and subscribe जरूर करें थेंक्यू सो मच